Hello friends, good morning. मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल gurukul में। दोस्तों, आप लोगों को यह डिक्टेशन सत्तर शब्द प्रति मिनट के हिसाब से दी जाएगी। दोस्तों, यह dictation Rajasthan high court, R S M S S B और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिसके अंदर ऐसी डिक्टेशन यूज ली जाती है या फिर बोली जाती है। तो दोस्तों, चलिए ज़्यादा समय न गंवाते हुए इस डिक्टेशन को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, यह डिक्टेशन पाँच सेकंड बाद में स्टार्ट होगी।
व्यक्ति जो कुछ करता है उसे यदि क्रम मानकर ही करे तो सही होगा। विराम। जैसे ही क्रम के साथ अपने भावों को जोड़ने का प्रयास करता है, तब क्रम उसका बन जाता है। विराम। उस क्रम की प्रतिक्रिया उसकी बुद्धि और उसके मन में होने लग जाती है। विराम। कृष्ण कहते हैं कि कर्ता भाव न रखना ही मुक्ति का मार्ग है। विराम। स्वयं का उदाहरण देकर कहते हैं कि चारों वर्णों को बनाने वाला होकर भी मैं अकर्ता नहीं हूँ। विराम। मुझ पर कर्मों का लेप नहीं होता, क्योंकि कर्मों के फल में मेरी लालसा नहीं होती। कर्म स्वयं आत्मा पर लेप करने वाला अथवा आत्मा का बंधन करने वाला नहीं है। मनुष्य की बुद्धि में जो राग द्वेष होते हैं वे ही बुद्धि पर बंधन करने वाले हैं। विराम। मनुष्य का राग या द्वेष फल के प्रति ही होता है। विराम। ईश्वर को न फल की इच्छा होती है, न उनके फल में राग द्वेष है। विराम। क्रम की शुरुआत लक्ष्य को ध्यान में रखकर ही की जाएगी, किंतु क्रम की समाप्ति के साथ फल की आसक्ति भी छूट जानी चाहिए विराम। इसका केंद्र मन होता है विराम। मन में उठने वाली इच्छा विराम। इच्छा ही तो सब कर्मों का मूल कारण है विराम। इसमें कोई कर्म नहीं होता विराम। इसके साथ जब मन के भाव जुड़ते हैं, बुद्धि का आकलन जुड़ता है, तब इच्छा को पूर्ण करने या न करने का निर्णय होता है विराम। इस निर्णय में प्रकृति कार्य करती है विराम। यदि इसे प्रकृति की भूमिका समझी जाए तो इच्छा पूर्ति की दिशा बदल सकती है विराम। इच्छा पूर्ति के साथ भी इस प्रकृति को देखते जाना पड़ेगा विराम। तब हम तामसी और राजसी प्रवृत्तियों को न्यूनतम रखते हुए सात्विक प्रकृति की ओर अग्रसर हो सकते हैं विराम। कुछ साल बाद हमारी इच्छाएं स्वतः ही सात्विक रूप लेने लग जाएगा विराम। हमारा क्रम सत्व प्रधान होता चला जाएगा विराम। इसी से भाव शुद्धि का मार्ग प्रशस्त होगा विराम। इसी से भावी क्रमों के प्रति नई जागरूकता पैदा होगी विराम। कृष्ण ने गीता में तीन योगों का वर्णन किया है, कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग। भगवान ने इन तीनों योगों का कोई विरोध नहीं किया विराम। साथ ही बताया है कि इन तीनों योगों में बुद्धि योग का सन्निवेश करते हुए यदि किसी भी योग का श्रेय लिया जाता है तो वह मानव को बंधन मुक्त करता हुआ ब्रह्म भाव में अवश्य ले जाएगा विराम। ये सब कर्म के ही रूप हैं विराम। व्यक्ति को ही तय करना है कि कौन सा मार्ग उसके लिए उचित रहेगा और क्यों। हर मार्ग की कुछ इच्छाएं हैं तो कुछ कठिनाइयाँ भी विराम। लेकिन एक तथ्य तो स्पष्ट है कि शरीर का कर्म श्रम है। बुद्धि जुड़ती है तब भावनात्मक क्षेत्र बनता है विराम। कर्म के साथ मनोयोग उसे कला का रूप देता है विराम। आत्मयोग से श्रद्धा का प्रादुर्भाव होता है विराम। श्रद्धा भक्ति में बदल जाती है विराम। प्रश्न उठता है, क्या भक्ति को ही ऐसा मान लेना चाहिए कि जो निश्चित रूप से बंधन मुक्त कर दूंगा। मैं रोज ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि मुझे सुखी रखें विराम। मेरे परिवार को सुखी रखें विराम।